मूवी की शुरुआत में हम एक स्कूल के वॉचमैन को देखते हैं, जिसे काफ़ी अजीबोगरीब आवाज़ें सुनाई दे रही थी। वो वॉचमैन उन आवाजों को सुनकर एक रूम के अंदर जाता है, जहाँ पर उसे एक लड़की दिखाई देती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी। ये देख वॉचमैन बाहर किसी से मदद मांगने जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर एक दूसरी लड़की आती है और वॉचमैन को भागने को बोल वो भी वहाँ से भाग जाती है, जिसके बाद ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगले सीन में हमें कई महीनों पहले का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर हम रिले नाम की लड़की को देखते हैं और उसके साथ उसके पिता क्रिस भी थे। दरअसल ये दोनों साथी स्कूल आए थे और रिले स्कूल में नई नई शिफ्ट हुई थी। साथ ही में रिले के पिता क्रिस भी यहाँ पर टीचर की जॉब के लिए नए नए शिफ्ट हुए थे। अब जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है, हमें स्कूल के दो और स्टूडेंट्स को दिखाया जाता है, जिनके नाम थे कायला और ट्रिशिया। कायला स्कूल की ईयर बुक के लिए फ़ोटोज़ क्लिक करती थी और वहीं त्रिशिया स्कूल की सबसे पॉपुलर लड़की थी। अब स्कूल में जब कायला फ़ोटोज़ क्लिक कर रही थी, तभी उसकी नज़र क्रिस पर पड़ती है। कायला क्रिस की ड्रेसिंग सेंस से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाती है, इसलिए वो क्रिस की फ़ोटोज़ खींचने लगती है। इसके बाद अगले सीन में हमें क्लासरूम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर क्रिस स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा था। यहाँ पर हमें एक और बात पता चलती है कि रिले, कायला और ट्रिसिया सेम ही क्लास में पढ़ते हैं। अब जब क्रिस पढ़ा रहा था, तब त्रिशा और कायला बस क्रिस को ही देखे जा रहे थे, क्योंकि उन दोनों को क्रिस पसंद आ गया था। फिर लेक्चर के दौरान त्रिशा फ़ोन चलाने लगती है और जब क्रिस ये देखता है, तब वो त्रिशा का फ़ोन छीन लेता है। ये देख त्रिशा कहती है कि मुझे घर से इमरजेंसी कॉल आने वाला है, इसलिए मैं फ़ोन चेक कर रही थी। पर जब क्रिस फ़ोन चेक करता है, तब वो देखता है कि त्रिशा क्लास के दौरान सोशल मीडिया चला रही थी। पर इस बात से क्रिस जरा भी गुस्सा नहीं होता और इस सिचुएशन को बड़े ही कूल तरीके से हैंडल करता है। साथ ही में वो अपने स्टूडेंट से कहता है कि अगर तुम लोगों को किसी भी चीज़ में problem हो तो तुम लोग मुझसे बात कर सकते हो। क्रिस की ये हरकत क्लास के सभी स्टूडेंट्स को बहुत पसंद आती है। अब क्लास खत्म होने के बाद रिले एक कंप्यूटर लैब में जाती है और ड्राइंग करने लगती है। तभी कायला भी वहाँ आ जाती है और वो रिले से बात करके उसे दोस्ती करने की कोशिश करती है। वो दोनों काफ़ी सारे बातें करते हैं, जिस वजह से दोनों में अच्छी दोस्ती हो जाती है। यहाँ पर कायला को ये बात भी पता चल जाती है कि रिले क्रिस की बेटी है, पर रिले कायला को ये बात किसी और को बताने से मना करती है। इसके बाद स्कूल में छुट्टी हो जाती है और रिले अपने डैड क्रिस के साथ घर जाने के लिए निकलती है, पर तभी हम कायला को देखते हैं जो कि छुपकर क्रिस की फ़ोटोज़ खींच रही थी। अगले सीन में हम कायला को उसके घर में देखते हैं जो कि अपनी माँ जेस से कुछ डिस्कस कर रही थी। वहाँ अपनी माँ जेस की बातों को सुन कायला को पता चलता है कि उसकी माँ किसी को डेट कर रही है। फिर कायला जेस से उस लड़के के बारे में पूछती है, लेकिन जेस उसे ज़्यादा कुछ नहीं बताती और कहती है कि अगर हम दोनों का रिलेशन आगे बढ़ेगा तो मैं तुम्हें उसके बारे में ज़रूर बता दूँगी। अब उसी रात जब कायला सो रही थी, तब वो क्रिस को अपने करीब इमेजिन करती है। कायला की इन हरकतों को देख हम समझ पाते हैं कि वो क्रिस की ओर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट हो चुकी है। अगले सीन में हम कायला को रिले के घर में देखते हैं। दरअसल वो यहाँ पर ग्रुप स्टडी करने के लिए आई हुई थी। यहाँ पर बातों बातों में कायला रिले से उसके फैमिली के बारे में पूछती है, जिस पर रिले उदास होते हुए बताती है कि मेरे मॉम और डैड का हाल ही में डिवोर्स हुआ है और मैं अपने डैड के साथ इस नए शहर में नई शुरुआत करने आई हूँ। अब रिले को इमोशनल देख कायला भी अपनी problem बताती है और कहती है कि जब मैं छह साल की थी, तब मेरे पिता मुझे छोड़कर चले गए। इस बारे में वो दोनों काफ़ी देर बातें करते हैं और फिर कायला अपने घर चली जाती है। अगले दिन स्कूल में जब क्रिस क्लास ले रहा था, तभी त्रिशा जानबूझकर क्रिस का ध्यान अपनी ओर करने की कोशिश करती है, जिससे हम ये समझ पाते हैं कि वो भी क्रिस की ओर काफ़ी अट्रैक्टेड है। अब क्लास खत्म होने के बाद जब रिले अकेले बैठी हुई थी, तब त्रिशा उसके पास आकर उससे बातें करने की कोशिश करती है। यहाँ पर त्रिशा रिले को अपने साथ शॉपिंग पर चलने की बात करती है। इसी दौरान कायला उन दोनों को बात करते हुए देख लेती है और ये देखकर उसे बहुत जलन होने लगती है क्योंकि वो त्रिशा से काफी जलती थी। फिर त्रिशा के वहाँ से जाने के बाद कायला रिले के पास जाती है और उसे त्रिशा से दूर रहने को कहती है। वो रिले को बताती है कि त्रिशा बहुत खतरनाक लड़की है क्योंकि पिछले साल उसने हिस्ट्री टीचर के साथ अफेयर किया था, इसलिए तुम्हें उससे दोस्ती नहीं करनी चाहिए। इसके बाद दोनों घर आ जाते हैं और फिर जब कायला अपने घर में रिले से कॉल पर बात कर रही थी तभी कोई गेट पर नॉक करता है। जब कायला गेट खोलती है तब वो सामने क्रिस को देखती है जिसके हाथों में खूबसूरत फूलों का गुच्छा था। ये देखकर कायला को लगता है कि क्रिस ये फूल उसके लिए लेकर आया है, लेकिन क्रिस वो फूल कायला के लिए नहीं बल्कि उसकी माँ जेस के लिए लेकर आया था। यानी कि क्रिस ही वो लड़का है जिसे कायला की माँ जेस डेट कर रही है। यहाँ पर जेस क्रिस को कायला से इंट्रोड्यूस कराती है और क्रिस उसे बताता है कि कायला उसी की स्टूडेंट है। अब जब कायला ये सब देखती है कि उसकी माँ का बॉयफ्रेंड कोई और नहीं बल्कि क्रिस है तो उसे बहुत ज्यादा खराब लगता है क्योंकि वो खुद क्रिस को पसंद करने लगी थी। दरअसल आज क्रिस यहाँ पर इसलिए आया था क्योंकि वो आज जेस के साथ डेट पर जाने वाला था। आगे कायला क्रिस से फ्लावर लेकर किचन में जाती है और उसमें पानी भरकर जानबूझ के क्रिस की शर्ट पर गिरा देती है ताकि क्रिस आज जेस के साथ डेट पर ना जा पाए। अब क्रिस के कपड़े भींग गए थे इसलिए वो जेस के साथ डेट पर नहीं जा पाता और वो लोग घर पर ही हैंग आउट करते हैं। अब रात हो जाती है और जेस और क्रिस बातें करते करते करीब आ जाते हैं, लेकिन तभी कायला उन दोनों को करीब आने से रोकने के लिए जोर से चिल्लाती है और नीचे आकर जेस से कहती है कि मुझे लग रहा है कि कोई मेरे खिड़की से मुझे देख रहा है। जेस और क्रिस कायला को संभालते हैं और फिर कायला कहती है कि मुझे बहुत डर लग रहा है, इसलिए आज रात में आप लोगों के साथ रहूंगी। आगे जब जेस चाय बनाने जाती है तब कायला क्रिस से बात करती है। यहाँ पर बातों बातों में क्रिस कहता है कि रिले ट्रिशिया के घर पार्टी करने गई है। ये जान कायला को गुस्सा आ जाता है क्योंकि उसने रिले को ट्रिशिया से दूर रहने को कहा था। फिर अगली सुबह स्कूल में कायला नाराज होकर रिले से कहती है कि मैंने तुम्हें त्रिशा से दूर रहने को कहा था, लेकिन फिर भी तुम उसके पार्टी में गई। इस बात को सुनकर रिले कहती है कि वो अच्छी लड़की है और उसने मुझे कहा है कि हिस्ट्री टीचर के साथ अफेयर उसका नहीं बल्कि तुम्हारा चल रहा था। ये सुन कायला कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है और त्रिशा बस हम दोनों को अलग करने के लिए झूठ बोल रही है, पर रिले को उसकी बातों पर जरा भी यकीन नहीं होता। अब ये देखकर कायला त्रिशा के पास जाती है और इसे रिले से दूर रहने को कहती है, पर त्रिशा कहती है कि तुम्हें मुझ पर नहीं बल्कि मुझे तुम पर गुस्सा होना चाहिए क्योंकि तुम मेरे बारे में झूठी अफवाह फैला रही हो। और फिर ये सुन कायला वहाँ से चली जाती है। इसके बाद कायला अपने घर आती है और अपने कुछ हॉट फोटोज क्लिक करने लगती है। अगले दिन जब स्कूल में कायला अपने लॉकर के पास थी तब रिले उससे बात करने के लिए आती है। यहाँ पर जब कायला अपना लॉकर को खोलती है तब उसमें से ढेर सारे कायला के प्राइवेट फोटोज निकलते हैं। दरअसल ये फोटोज कायला ने ही जानबूझकर वहाँ पर रखे थे। अब ये बात कायला क्रिस को बताती है तो क्रिस उसे सहानुभूति देते हुए कहता है कि हम जल्द ही पता लगा लेंगे कि ये किसका काम है। ये सब होने के बाद कायला रिले से माफी मांगती है और ये बात भी एक्सेप्ट करती है कि उसी का अपने हिस्ट्री टीचर के साथ अफेयर चल रहा था। यहाँ पर कायला ये भी कहती है कि हिस्ट्री टीचर उसे हैरेस किया करते थे। अब ये सुन रिले को कायला पर बहुत दया आता है, इसलिए वो उसे माफ कर देती है।
और दोनों में फिर से दोस्ती हो जाती है। उसी रात क्रिस जेस से मिलने के लिए उसके घर जाता है, क्योंकि आज वो दोनों डेट पर जाने वाले थे। तभी कायला त्रिशा बनकर क्रिस को फेक मैसेज करती है और अपनी गंदी फ़ोटो सेंड करती है। फिर कायला जानबूझकर ये मैसेज जेस को दिखाती है, जिसे देख जेस को लगने लगता है कि क्रिस का अपने किसी स्टूडेंट के साथ अफेयर चल रहा है और फिर इस बात को लेकर जेस क्रिस से ब्रेकअप कर लेती है। अब क्रिस को ये बात बिल्कुल ही समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ये मैसेज उसे कौन भेज रहा है और फिर वो परेशान होकर अपनी कार में आकर बैठ जाता है। तभी थोड़ी देर बाद कायला वहाँ पर आती है और फिर वो क्रिस से बात करते करते उसके करीब आने की कोशिश करती है, पर क्रिस को ये ठीक नहीं लगता, इसलिए वो कायला को ऐसा करने से रोकता है और अपने घर चला जाता है। अगले दिन जब स्कूल में क्रिस क्लास ले रहा था, तभी पुलिस वाले वहाँ आ जाते हैं और त्रिशा को अरेस्ट करके अपने साथ ले जाते हैं। दरअसल कायला ने त्रिशा के खिलाफ कंप्लेन कर दिया था कि त्रिशा ही उसके प्राइवेट फ़ोटोज़ को वायरल कर रही है, इसलिए इसी वजह से पुलिस ने त्रिशा को अरेस्ट कर लिया। नेक्स्ट सीन में हम रिले को देखते हैं। रिले ने एक पार्टी अरेंज किया था जिसमें कायला भी इन्वाइटेड थी। कायला अपनी मदर को भी साथ चलने के लिए कहती है, लेकिन वो नहीं आती। अब काफ़ी देर उस पार्टी में बिताने के बाद कायला मौका देखकर क्रिस के कमरे में जाती है, जहाँ पर क्रिस जेस को मनाने के लिए लेटर लिख रहा था। वहाँ पर भी कायला बातों बातों में क्रिस के करीब आने की कोशिश करती है, पर इस बार क्रिस अपने आप को रोक नहीं पाता और वो भी कायला के करीब आ जाता है। इसी दौरान रिले वहाँ आ जाती है और वो उन दोनों को ऐसी हालत में देख बहुत गुस्सा हो जाती है। दरअसल उसे लगने लगा था कि उसके पिता का काफ़ी पहले से ही कायला के साथ अफेयर चल रहा है। रिले को गुस्से में देख क्रिस उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन रिले उसकी कोई बात नहीं सुनती। अगले दिन स्कूल में भी क्रिस रिले से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन रिले अभी भी उससे गुस्सा थी। फिर क्लास खत्म हो जाने के बाद जेस क्रिस के क्लास में आती है और उसे जोरदार चाटा मारती है। दरअसल रिले ने पिछली रात के बारे में जेस को सब कुछ बता दिया था। इसके बाद जेस कायला को अपने साथ लेकर जाती है, लेकिन कायला जाना नहीं चाहती थी, इसलिए वो अपनी माँ पर ही गुस्सा दिखाते हुए कहती है कि मैं क्रिस से प्यार करती हूँ और ऊपर से अब मैं अठारह की हो गई हूँ, इसलिए मुझे अपने फैसले खुद लेने का हक है। इधर क्रिस रिले से मिलता है और उसे अपने किए की माफ़ी माँगता है। यहाँ पर वो रिले को पूरी बात बताता है कि किस तरह से कायला उसके करीब आने की कोशिश कर रही थी। अब पूरी कहानी सुन रिले अपने पिता क्रिस को माफ़ कर देती है और वो क्रिस से प्रॉमिस करवाती है कि अब से वो कभी भी कायला से नहीं मिलेगा और क्रिस भी इसके लिए मान जाता है। दूसरी ओर कायला समझ नहीं पा रही थी कि क्या करना चाहिए, इसलिए वो त्रिशा को फ़ोन करके उससे मिलने के लिए बुलाती है। जब त्रिशा कायला से मिलती है तो कायला उसे बताती है कि मैंने ही तुम्हें झूठी केस में फंसाया था। इतना कहकर कायला अपने आप को ज़ोर ज़ोर से मारने लगती है। क्रिस भी रिले के साथ वहाँ आ गया था, इसलिए उसे देख कायला खुद को चोट पहुंचाकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है। फिर क्रिस उसके पास जाता है कि मेरा ये हाल त्रिशा ने किया है। अब कायला को फिजिकली हर्ट करने के जुर्म में पुलिस त्रिशा को अरेस्ट कर लेती है और कायला को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। हॉस्पिटल में रिले कायला से मिलती है और फिर यहाँ पर कायला अपने किए के लिए माफ़ी मांगती है। यहाँ पर रिले उसे माफ़ करने के लिए मान तो जाती है, लेकिन साथ ही में वो कायला को क्रिस से दूर रहने को कहती है। फिर रिले के वहाँ से जाने के बाद क्रिस कायला के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम्हें मुझसे दूर रहना चाहिए, पर कायला इसके लिए राज़ी नहीं होती और अब क्रिस भी समझ चुका था कि कायला उसे लेकर ऑब्सेस हो चुकी है, इसलिए काफी सोचने के बाद वो स्कूल छोड़ने का फैसला लेता है ताकि वो कायला से दूर रह सके। फिर क्रिस स्कूल से अपना कुछ सामान लेने के लिए जाता है, वहाँ पर कायला भी आ जाती है और रिले से मिलती है। यहाँ पर कायला रिले से कहती है कि मैं तुम्हारे वजह से क्रिस को पा नहीं पाई और फिर ये कहकर कायला रिले के पेट पर चाकू मार देती है। इसके बाद कायला क्रिस के पास जाती है और उसके गले पर चाकू रखकर कहती है कि तुम ऐसे मुझे छोड़कर नहीं जा सकते और मैं किसी भी हालत में तुम्हें पाकर रहूंगी। यहाँ पर क्रिस भागने की भी कोशिश करता है, लेकिन कायला उसके पैर में मारती है, जिस वजह से क्रिस का सिर टेबल से जाकर टकरा जाता है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। अब इसकी आवाज वॉचमैन सुन लेता है और वो अंदर चेक करने के लिए आता है। दोस्तों ये वही वाला सीन है जो कि हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था। अब वॉचमैन एक रूम में कायला को देखता है जहां कायला उससे हेल्प मांगती है। ये देख वॉचमैन बाहर हेल्प मांगने के लिए जाता है और तभी रिले जख्मी हालत में उसके पास आकर उससे कहती है कि तुम जल्दी से यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो तुम भी मारे जाओगे। इतने में ही कायला पीछे से वॉचमैन पर चाकू से वार करती है, जिस वजह से वॉचमैन वहीं पर मारा जाता है। इसके बाद कायला रिले पर अटैक करती है। लड़ाई के दौरान रिले कायला से पूछती है कि तुमने मेरे डैड के साथ क्या किया। इस पर कायला कहती है कि वो अभी आराम कर रहे हैं। फिर दोनों लड़ते लड़ते एक रूम में आ जाते हैं जहाँ पर कायला रिले को जान से मारने ही वाली थी कि तभी रिले कायला के सर में एक कैमरा दे मारती है, जिससे कायला वहीं पर बेहोश हो जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि पुलिस वाले और एम्बुलेंस दोनों वहां पर आ गए हैं। आगे रिले और कायला दोनों को हॉस्पिटल ले जाया जाता है क्योंकि दोनों ही काफी जख्मी हो गए थे और अब सभी को कायला के सच्चाई के बारे में भी पता चल गया था। इसके बाद कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं और हमें पता चलता है कि रिले अब कॉलेज में पहुंच चुकी है और अब क्रिस भी दूसरे स्कूल में टीचर का काम करने लगा है। मूवी के आखिर में जब रिले अपने कॉलेज जाती है तब हम एक लड़की को उस पर नजर रखते हुए देखते हैं। अब वो लड़की कायला है या फिर कोई और, ये हमें मूवी में नहीं बताया गया है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।